स्वागत है दोस्तों आप लोगों का एक और नए और इंटरेस्टिंग वीडियो में। तो आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे लैपटॉप और डेस्कटॉप दोनों में से बेहतर कौन सा होता है और हमें कौन सा प्रेफर करना चाहिए। तो देखते रहिए इस वीडियो को लास्ट तक, सब कुछ बात करेंगे हम डिटेल में। और अगर आपका कोई भी डाउट होगा लैपटॉप वर्सेस पीसी के बीच में तो ये डाउट डेफिनेटली क्लियर हो जाएगा इस वीडियो से। So hey guys, this is Saurabh and welcome to our crazy tech space. तो सबसे पहला पॉइंट आ जाता है Portability. मेनली लोग लैपटॉप को इसलिए प्रेफर करते हैं जिससे कि वो लैपटॉप को एक जगह से दूसरी जगह बड़ी आसानी से लेके जा सके, लेकिन वहीं डेस्कटॉप को हमें एक ही जगह रखकर यूज़ करना पड़ता है। तो सबसे पहले तो आपको यही देखना है आपका यूज़ क्या है। अगर आप एक कॉलेज स्टूडेंट है या फिर आपको अपने ऑफिस वर्क के लिए बाय करना है या फिर आप लैपटॉप के साथ बहुत ज़्यादा ट्रैवल करने वाले हैं तो फिर आपको एक लैपटॉप ही प्रेफर करना चाहिए। लेकिन अगर आपका इन सब में से कोई भी मेन पर्पज़ नहीं है, आपका मेन पर्पज़ गेमिंग करना है, आप घर में ही रहते हैं या फिर आपको ऐसी नॉर्मल यूजर्स के लिए चाहिए, तो फिर आप एक डेस्कटॉप को प्रेफर कर सकते हैं। अब सेकंड पॉइंट आ जाता है Performance, जो कि मैक्सिमम लोगों का नीड होता है। तो इसलिए अगर आप एक हार्डकोर गेमर है, आपका मेन पर्पस गेमिंग है या फिर हैवी सॉफ्टवेयर रन करना है, तो फिर आपको एक पीसी प्रेफर करना चाहिए, क्योंकि इसमें लैपटॉप के कंपेरेटिवली काफ़ी ज़्यादा Performance देखने को मिलता है। वहीं हमें लैपटॉप में कभी भी पीसी से कम Performance देखने को मिलेगा। अब थर्ड पॉइंट आ जाता है Price. अगर हम सेम स्पेक्स और फीचर वाले लैपटॉप और पीसी के बीच में कंपेयर करें तो कभी भी पीसी का Price लैपटॉप से कम होगा, क्योंकि पीसी को हम खुद से बिल्ड कर सकते हैं या फिर किसी एक्सपर्ट से काफ़ी कम Price में पीसी बिल्ड करवा सकते हैं। वहीं लैपटॉप की बात करें तो कंपनी काफ़ी ज़्यादा आर एन डी करती है लैपटॉप को स्लिम, पावरफुल, पोर्टेबल और बैटरी एफिशिएंट बनाने के लिए, जिससे कि लैपटॉप का कॉस्ट इंक्रीज़ हो जाता है। और इसके बाद इसमें बहुत लोगों का प्रॉफिट भी ऐड हो जाता है जब तक फाइनल प्रोडक्ट आपके हाथ में पहुँचता है। तो अब फोर्थ पॉइंट आ जाता है Long term use में कौन सा बेस्ट रहेगा, एक लैपटॉप या फिर एक पीसी। तो यहाँ पे डेफिनेटली एक पीसी ज़्यादा अच्छा ऑप्शन रहता है, क्योंकि पीसी को हम कभी भी अपने हिसाब से अपग्रेड कर सकते हैं। उसमें हम सीपीयू चेंज कर सकते हैं, जीपीयू चेंज कर सकते हैं, यहाँ तक कि हर एक पार्ट चेंज कर सकते हैं। लेकिन लैपटॉप में ये चीज़ पॉसिबल नहीं है। लैपटॉप में बस हम स्टोरेज स्पेस और रैम को अपग्रेड कर सकते हैं। तो यहाँ पे बहुत बड़ा फ़ायदा हो जाता है अगर किसी के पास डेस्कटॉप है तो, क्योंकि आज से चार साल बाद अगर हम चाहें तो डेस्कटॉप को फिर से उसमें सारे कंपोनेंट्स को अपग्रेड करके एक नया पीसी बना सकते हैं। लेकिन वहीं अगर हम बात करें लैपटॉप की तो लैपटॉप में ये चीज़ पॉसिबल नहीं हो पाएगा और हमें एक नया लैपटॉप बाई करना पड़ेगा। अब हमारा फिफ्थ पॉइंट है कूलिंग सिस्टम। एक डेस्कटॉप में काफ़ी ज़्यादा ओपन स्पेस रहता है, जिससे कि हैवी वर्क के समय कंपोनेंट्स बहुत ज़्यादा गर्म नहीं होता है और कैबिनेट में पाँच छः फ़ैन लगा देते हैं, जिससे कि एयर वेंटिलेशन और भी ज़्यादा इंक्रीज हो जाता है और ऐसे में आपका डेस्कटॉप का Performance हर वक्त स्टेबल रहता है। लेकिन यही चीज़ लैपटॉप में पॉसिबल नहीं है, क्योंकि ये ऑलरेडी इतना ज़्यादा कॉम्पैक्ट होता है और उसके अंदर एयर वेंटिलेशन का स्पेस बिल्कुल नहीं रह जाता है, जिससे कि हैवी यूजर्स के समय आपके लैपटॉप में बहुत ज़्यादा हीट जनरेट हो जाता है और ये one of the main reason हो जाता है किसी भी लैपटॉप में Performance ड्रॉप का, और ये आपके लैपटॉप का लाइफ भी कम कर देता है।
अब मान लेते किसी का बजट बहुत ही कम है, जैसे कि पंद्रह हज़ार बीस हज़ार, तो ऐसे में एक डेस्कटॉप को चूज़ करना चाहिए, क्योंकि डेस्कटॉप में आपको आई थ्री का प्रोसेसर या फिर कई बार आई फाइव का भी प्रोसेसर देखने को मिल जाता है, जो कि आपको बहुत ही तगड़ा Performance निकाल के देगा और जल्दी ख़राब भी नहीं होगा। वहीं लैपटॉप में पंद्रह से बीस हज़ार के प्राइस रेंज में पेंटियम का कोई पुराना सा प्रोसेसर देखने को मिलेगा, लैग बहुत ज़्यादा देखने को मिलेगा, कोई भी एप्लीकेशन सही से रन नहीं होगा और at the end of the day आप इस लैपटॉप से फ्रस्ट्रेट हो जाएंगे। इसलिए कभी भी इतने कम बजट में एक पीसी को ही चूज़ करना चाहिए। तो अभी तक तो आपको समझ आ ही गया होगा किसी भी पॉइंट में डेस्कटॉप हर वक्त लैपटॉप से अच्छा होता है। बस एक ही पॉइंट है जहाँ पे लैपटॉप डेस्कटॉप से आगे निकल जाता है, वो है Portability. तो अगर आपका मेन कंसर्न Portability है तो फिर आपको एक लैपटॉप चूज़ करना चाहिए और आपको डेस्कटॉप की तरफ तब देखना भी नहीं चाहिए। लेकिन अगर आपका Portability मेन कंसर्न नहीं है तो फिर आपके लिए हर वक्त डेस्कटॉप एक बेटर ऑप्शन रहेगा। लेकिन अब ये टॉपिक ओवर नहीं होता है। इस वीडियो के सेकंड पार्ट में मैं आपको ये भी बताऊंगा एक बजट गेमिंग लैपटॉप किसी भी बजट गेमिंग पीसी से बेटर क्यों होता है। तो तब तक के लिए आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को दबा लीजिए, जैसे कि जब भी मैं वीडियो अपलोड करूँ आपको नोटिफिकेशन मिल जाए। इसी के साथ अगर आपको ये वाला वीडियो पसंद आया तो लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए इस वीडियो को, और अगर आपके पास कोई भी सवाल है तो आप मुझे नीचे कमेंट करके पूछ सकते हैं।